सबसे पहले आप सभी को मेरा नमस्ते राम राम और सबस्क्राइक चोटो को मेरा धेर सरा प्यार मैं हूँ अन्रादा और सागत करती हूँ अपने एक और न्यू ब्लॉग में तो आज जा रहे हैं हम हरी दौर और हम हरी दौर क्यों जा रहे हैं क्यों जा रहे हैं यह सब आपको बीडियो में आगे बताओंगी तो आपना बीडियो को कट़ इसकिप ना कीजिएगा और हरीदवार जाते समयना हमें काफी ज़्यादा कावडिया दिखाई दे रहे थे यहाँ पे भक्तजन अपने अपनी कावडियों को लेकर जा रहे थे गंगा मयाजी को अपने साथ लेकर जा रहे थे और हमें साथ में ना काफी ज़्यादा ट्रैफिक का भी सामना करना पड़ा और हमें कहीं पे पहुंचना था हमारी डेस्टिनिशन ना हमारी बहुत ज़्यादा करीब थी यूएस नगर से हरिद्वार तक का सफर ना काफी ज़्यादा लंबा था और इतनी ज़्यादा दूरी तया करने के बाद यहां पे हम हज़दार पहुंचने वाले थे और यहां पे जो सामने पहाड़ी दिखरी है ना यह चंडी माता का मंदीर है तो चलिए गाई जबी ना हम हरी दौर पहुंच गये हैं और देख सकता है यहां पे हमारा तिरंगा जंडा भी लहरा रहा है और साथ में यहां पे देखो कावरियों का मेरा लगा हुआ है कसम से इतने जादा कावरिया होँई भुवाद तो आप सब गंगा महिया जिए कि जली जली से दसंद कर लीजे कि देख सकते हैं कि यहांभी क्या कि जयाता बेड़ है तो हम गंगा मईया के दूसरे साइट में थे और यहांसे हमें दृस्तन होते हैं वहां मन्सा माया जी के बहुत हैं कर दूसरा हमारी हमारी मंदिर्च के पार्णार है ना जूता यहीं रहना तो जूता में बार बार पहर लगा होगी रहना से जाराम करकेते जाराम करकेते करहा है झाल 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 तो पहले तो आप देख सकते हैं कि यहां पे इतनी ज्यादा हवा चल रही थी ना बहुत ही ज्यादा और जो यहां का गंगा मैया का जो जल था ना वो इतना ज्यादा था बिल्कुल बरब के जैसा लग रहा था छूने पे तो गाइस मैं फाइनली आपको बता देती हूं कि हम हरिद्वार की वाएं थे हरिद्वार में मेरा एक्जाम था एक्जाम देने के बाद जैसा ही मेरा एक्जाम खतम हुआ हम लोग गंगा दर्सन के लिए गंगा घाट पे पहुंच गया थे तो जैसे कि आप सबको पता है कि अभी ना सिब्रातरी आने वाली है तो यहां पे न करने के बाद तुरंत हमें घर में भी आना था बाइक से गये हुए थे हमारे पर जादा समय नहीं था नहीं तो हम और भी गंगा दर्सन करते आगे से आगे पर हमें जादा टाइम नहीं मिल पाया तो हमें घर भी पहुंचना था और ट्राइफिक बहुत जाता था तो कुछ इसलिए गये थे हम हरी दौर अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो में हर हर गंगे जरूर लिखना कमेंट में तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा ब्लॉग अच्छा लगा तो एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना मैं रदा मिलती हूं कि कि नई वीडियो में किसी नए ब्लॉग के साथ तक लिए आप सौस्ट रहे हैं मस रहे हैं और अपने कमों में भी आस रहे हैं बाबाई